सांसद किशन कपूर के बाद अब प्रदेश में शराब माफियों की सक्रियता की बात करने वाले भाजपा के वरिष्ट नेता और HPCA प्रवक्ता संजर शर्मा दूसरे नेता बन गए हैं हालांकि किशन कपूर ने अपने ख़त में किसी भी कॉंग्रिसी नेता का जिक्र नहीं किया था बहावजद इसके शिम्रासी सुधिरी शर्मा ने इस मुद्दे पर टिका टिपने कर सांसद किशन कपूर की अंदुरूनी वार पर परटवार करते हुए यह सार्जनी कर दिया था कि आखिर भाजबा संसद किशन कपूर की से टार्गेट कर रहे हैं वहीं अब कांगडा के धर्मशाला से तालूक रखने वाले भाजबा के वरिष्ट नेता संजजशर्मा भी इस मुद्दे को तूल देने आगया गए हैं उन्हें शराब माफियो के शेह देने में कॉंग्रिस के नीताओं का हाथ बताया है एक खत्तों मैंने लिखा है और उन्हें सो शराब की बेटी बिना होलोग्राम की उन्हां टालीवाल में पकड़ी गई है दूसरा कांगडा में और सो पेटी इन दोनों की अफैर लोज है और मैंने यह कहा है कि इससे सरकार को यह जो शराब माफिया है वो द्रहले से सरकार को चुनना लगा रहा है और यह बहुत बड़ा जांच का दिशे है इसमें मतलब और भी जो फेक्टरीज है इनकी जांच होने चाहिए उनका ओडेट होना चाहिए ताकि सरकार को जो सरकार का रिवनी लोस हो रहा है वो ना कुछ लोग जो है वो चाहे वो कॉंगरेस से जुड़े हैं वो प्रदेश के अंदर जो है वो शराब माफिया को जो है वो प्रोचसाहिद कर रहे हैं और ताजा मामला उना का है जहांपे एक मार्स बॉटलिंग प्लांट है जो की प्रदेश के एक पूरब मंत्री और पार्टी के राष्टे सचेव, उनकी पत्नी उसके अंदर पार्टनर है, उनके एक शिमला के पार्टनर हैं, और पिछले दिनों उननी सो पेटी शराब जो है, वो वहां पे पकड़ी गई, बिना होलोग्राम के, बिना कोई टेक्स पे किये, और इसी तरह से हमारी जानकारी के मताबिक, पूरे कोबिड के लॉक डाउन के दौरान जो है, वो पूरे परदेश के अंदर इन लोगों ने जो है, वो शराब जो है, वो स्प्लाई की है, और इसमें सुनने में आया है कि कुछ अधिकारी भी जो है, वो मिलकर के, ऐसे कामों को और ऐसे लोगों को जो है, वो अधिकारी और कुछ पुलिस अधिकारियों की संलिक्तता भी ऐसे मामले में हो सकती है क्योंकि जिलों के अंदर जो है वो सभी बॉर्डर सील थे बावजूद इसके ऐसे लोग जो है वो कैसे प्रदेश के अंदर शराब माफिया मिलकर के जो है इसको पहुचाता रहा है इस को जो है वो करोडों रुपए की जो है वो बटा लगा रहे हैं प्रदेश के टैक्स के उपर और ऐसी हर्कते कर रहे हैं और ऐसे नेता जो है जो कॉंग्रेस के नेता है यहां पर आ करके धर्मशाला में बैठ करके जो है वो सरकार की मंशा के उपर दवापर करन और बाकी प झाल झाल झाल